प्रज्ञाशील करुणा Tathagat बुद्ध का मानवतावादी संदेश। शिक्षित बनो, संघर्ष करो, संगठित रहो, डॉक्टर Babasaheb Ambedkar का क्रांतिकारी विचार। UCN buddha की अनोखी पहल, एक कदम Prabuddha Bharat की ओर ले जाने के लिए होगा महामानव डॉक्टर Babasaheb Ambedkar लिखित बुद्ध और उनका धम्म इस महानतम ग्रंथ का विश्लेषण। Bhadant Dhammasarthi के साथ जानेंगे सम्यक विचार।
नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स। नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स। नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स। विश्व के पहले वैज्ञानिक, सर्वश्रेष्ठ महामानव, करुणा के सागर Tathagat बुद्ध, विश्वरत्न बोधिसत्व, विश्व के ज्ञान के प्रतीक, भारत के संविधान के निर्माता, the Buddha and Dhamma के निर्माता, symbol of equality, symbol of knowledge, Bodhisattva doctor Babasaheb Ambedkar, Chakravarti Samrat Ashok, Mata Ramai, सभी महामानवों को मैं अभिवादन करता हूँ। उपस्थित UCN buddha देखने वाले सभी श्रावक संघ, सभी को नमो बुद्धाय, जय भीम। जो विचारधाराओं का संघर्ष, इस विषय में आपके साथ हम लोग चर्चा कर रहे हैं और इस विषय का महत्व कितना ज़्यादा है, ये वैचारिक संघर्ष है। जब तक हम वैचारिक संघर्ष को नहीं समझ पाते हैं तब तक हम अपने मित्र कौन है और दुश्मन कौन है ये समझ नहीं पाते हैं। हम अज्ञानता के वश कभी कभी जो छुपा हुआ शत्रु रहता है उसको मित्र समझते हैं, और जो सही में हमारा कल्याण करने वाला मित्र होता है उसको हम नहीं समझ पाते, उसकी वास्तविकता समझ नहीं पाते। इसलिए Tathagat बुद्ध कहते हैं कि हर आदमी का सुख और दुख उसके वर्तमान के परिस्थिति पर निर्भर करता है। हम ज़्यादा भूतकाल के बारे में न सोचे, ज़्यादा भविष्यकाल के बारे में न सोचे, हम वर्तमान स्थिति को समझे, क्योंकि वर्तमान स्थिति ही आदमी के जीवन में सुख और दुख निर्माण करती है। अभी जो अलग अलग विचारधाराएं निर्माण होती है वो अपने विचारधारा को अपग्रेड करते रहती है। ये विचारधारा को पुनर्निर्मित करती है, क्योंकि उनको मालूम है कि हमने जाति व्यवस्था बनाई है तो जाति व्यवस्था, क्रमिक असमानता ये ज़्यादा दिन तक टिक नहीं पाएंगी। लेकिन ये इस तरह का वातावरण भारत में निर्माण करना जरूरी है, क्योंकि ऐसे परिस्थिति में जो एक वर्ग होता है, स्पेशल वर्ग होता है, जो खुद को अति मानव कहता है, वो वर्ग हमेशा श्रेष्ठ बना हुआ रहता है और वो लोगों को इस तरह से भ्रमित करता है कि वो आपके लिए काम कर रहा है, आपके कल्याण के लिए काम करता है, करना कर रहा है, बहुजन समाज के कल्याण के लिए, हित के लिए काम कर रहा है, ऐसा लोगों को भ्रमित करता है। लेकिन वो वर्ग जो है वो सबसे ज़्यादा अपना कल्याण चाहता है, अपना हित चाहता है। बिना किए काम वो सबसे श्रेष्ठ बना रहता है और सबको अपने नीचे कनिष्ठ रखना चाहता है। इस तरह की विचारधारा जो भूतकाल से बनी हुई है तो वो विचारधारा अभी तक क्यों टिकी है?
उसके ऊपर अगर हम सोचे, चिंतन किए, तो इस तरह की विचारधारा को बनाए रखने के लिए उस विचारधारा को हमेशा अपग्रेड करते रह, रहते हैं, अपग्रेड किया जाता है हमेशा। उस विचारधारा को कमज़ोर होने नहीं देते, उस विचारधारा को हमेशा मजबूत करते रहते हैं। इसलिए ये विचारधारा अभी भी टिकी है और मैं कहता हूँ कि ये विचारधारा आगे भी वैसी बनी रहेंगी, क्योंकि ऐसे विचारधारा को मजबूत करने के लिए, कंस्ट्रक्शन करने के लिए एक वर्ग बड़ा बड़े पैमाने पे रात दिन काम कर रहा है। वो जातिवादी व्यवस्था, आपस में टकराव करने की व्यवस्था, आपस में झगड़ा करने की व्यवस्था, क्रमिक असमानता के आधार पर द्वेष और तिरस्कार निर्माण करने वाली व्यवस्था, इस व्यवस्था सदा बनी रहे, ऐसी व्यवस्था बनी रहे, ऐसे विचारधारा को वो मजबूत करना चाहते, मजबूत करते रहते हैं, मजबूत करते रहते हैं। अपने आप मजबूत नहीं होती और अपने आप टिकी नहीं है, इसको मजबूत हमेशा किया जाता है, उसको नए सिरे से आ, उसको काम किया जाता है, नए नए अवधारणा, नए नए विचार उसमें डाले जाते हैं, लेकिन मूल विचारधारा वही रहती है, मूल विचारधारा वही रहती है, लेकिन उस विचारधारा को छुपाते हुए जो ऊपरी तौर पे जो विचारधारा बताई जाती है वो लोगों को जो मूल विचारधारा है, जो इस देश में जातिवाद टिकना चाहिए, जातिवाद रहना चाहिए, हर जाति आपस को आपस में अहंकार से निर्मीन होना चाहिए, हर जाति अपने आप में श्रेष्ठ बनना चाहिए और दूसरे जाति को अपने से नीचे बनना चाहिए, इस तरह से ये वातावरण निर्माण किया जाता है। तो हमें इसके बारे में सोचना है कि हम अगर समतावादी विचारधारा को मजबूत नहीं बनाएंगे तो समतावाद जो इस भारत से नष्ट हो जाएगा। जितना समतावाद कमज़ोर बनते जाएगा, जितने Babasaheb Ambedkar और Tathagat बुद्ध के विचार कमज़ोर होते जाएंगे, उतने जैसे वातावरण नष्ट हुआ, विचार नष्ट होंगे तो इस देश का वातावरण निर्मित जो हो रही है वो नष्ट हो जाएंगे। जब वातावरण हमारे खिलाफ हो जाएंगे हो जाएगा तो हमें फिर हमारी कमजोरी के वजह से हम और और ज़्यादा कमज़ोर बनेंगे और हमें फिर से गुलाम बनाया जाएगा, फिर से हमारे ऊपर अन्याय अत्याचार होते जाएगा। आज ऐसे दहशत का वातावरण दिखाई दे रहा है भारत में। एक प्रकार का बहुत से लोग डरे हुए हैं, बहुत से लोग डरे हुए हैं। उनको डर डरा डरा करके उनको सच्चाई से दूर रखा जाता है। सत्य बोल नहीं पाती, उनकी हिम्मत नहीं होती। सत्य रहने के बावजूद भी वो बोलने की हिम्मत नहीं करते। इस तरह से डराया जाता है। तो हमें ऐसे विचारधारा को समझने की आवश्यकता है। एक ऐसी विचारधारा है कि एक कर्म सिद्धांत दिया गया है भारत में। एक ऐसा विचार है कर्म सिद्धांत का, जो विचार ऐसा है कि उन्होंने इस तरह का विचार स्थापित किया है कि मनुष्य के पूर्व जन्म के कर्म के कारण, मनुष्य के पूर्व जन्म के कारण, अभी जो हमारा वर्तमान जीवन में जो जन्म है, हम वर्तमान जीवन जी रहे हैं, ये इस जन्म के पूर्व का जन्म समझ लीजिए। तो वो कहते हैं कि मनुष्य के पूर्व जन्म के कर्म के कारण उसका कष्ट निश्चित है और उसी प्रकार वर्तमान जीवन का भाग्य भी निश्चित है। तो ये एक विचारधारा निर्माण हो गई है। इस विचारधारा को समझने की आवश्यकता है कि इस विचारधारा के वजह से क्या हुआ कि अभी कुछ हिंदू धर्म को मानने वाले, अभी दलित समाज में दो दो वर्ग आते हैं, शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब में दो वर्ग आते हैं। एक एक वर्ग ऐसा है कि जो हिंदू धर्म के विचारधारा को मानता है और एक वर्ग जो है वो डॉक्टर Babasaheb Ambedkar के विचारधारा को मानता है। दो वर्ग है इसमें। Babasaheb Ambedkar के विचारधारा को मानने वाला वर्ग शेड्यूल कास्ट में कुछ राज्यों में है, लेकिन कुछ राज्यों में बहुत कम है, कमज़ोर है। लेकिन जो शेड्यूल कास्ट में हिंदू धर्म को मानने वाला वर्ग अभी भी इस तरह की जो अवधारणा है, इस तरह की विचारधारा है कि आज हम वर्तमान जीवन में जो भी है या फिर वर्तमान जीवन में हमारे से जो भी घटना होती है वो सभी घटना का कारण वो समझते हैं कि हमारे पूर्व जन्म के कर्म हैं। अब लोग भी उसी विचारधारा को बढ़ाते हैं, जिनका इस विचारधारा से फायदा है वो भी इस विचारधारा को बढ़ाते हैं और वो कहते हैं कि ये विचारधारा जो है वो सही है, वो गलत विचारधारा नहीं है। वो ऐसे समझाते हैं कि इस जन्म में तुम अछूत क्यों बने, इस जन्म में तुम दलित परिवार में जन्म क्यों लिया आपने। वो समझाने की कोशिश करते हैं कि पूर्व जन्म में, इसके पहले के जन्म में आपने पापमय कर्म किया, आपने बहुत बड़ा पाप कर्म किया है और उसी पाप कर्म का फल जो आज वर्तमान स्थिति में आपको भोगना ही है। कोई भी परिस्थिति में आपको पिछले जन्म के कर्मों का फल आपको भोगना ही है, क्योंकि वो कर्म का फल आपके भाग्य में लिखा है। वर्तमान स्थिति में जो आप है वो भाग्य का फल आपका निर्धारित हुआ है। वर्तमान स्थिति में आप कैसे जिएंगे, इस तरह का भाग्य क्या है, आपका भाग्य में क्या लिखा है, ये पूरा निर्धारित बना हुआ है, निश्चित हुआ है। ऐसी विचारधारा पिछले जन्म के कर्म के आधार पर हमें थोपी गई है, थोपी गई है। वो कहेंगे कि हम ब्राह्मण क्यों हैं, ब्राह्मण के परिवार में हमारा जन्म हुआ इसलिए हम श्रेष्ठ है, ब्राह्मण है जन्म के आधार पर। तो कहेंगे कि आपका ब्राह्मण घर में पैदा क्यों हुए, आपका जन्म क्यों हुआ? क्योंकि हमने पिछले जन्म में अच्छा कर्म किए थे, अच्छा काम किए थे, इसलिए हमारे आत्मा ने ये ब्राह्मण के परिवार में जन्म लिया, हम ब्राह्मण के परिवार में पैदा हुए। उसको एक प्रकारे इस तरह की विचारधारा देख करके अहंकार पैदा होता है कि हम ब्राह्मण परिवार में पैदा हुए इसलिए हम श्रेष्ठ हैं। वो दलित परिवार में पैदा हुए तो उन्होंने पिछले जन्म में काम कर्म खराब किया था, इसलिए वो दलित परिवार में जन्म हुए। इस तरह की जो कर्म सिद्धांत जो बताया जा रहा है, उस कर्म सिद्धांत पर हमें पूरी तरह से विश्वास नहीं रखना है, उसके ऊपर चिंतन करना है। और वो इतना भी कहते हैं इस कर्म सिद्धांत के आधार पर, वो कहते हैं कि तुम कितना भी संघर्ष करो, कितना भी विद्रोह करो, जो आपके भाग्य में लिखा हुआ है वो होना ही है। कुछ भी करो, आपके जो कष्ट लिखे हैं आपके तकदीर में, आपके भाग्य में, उतना कष्ट तो आपको भोगना ही है। जो भी घटनाएं लिखी है वो घटना होने वाली है। इस तरह से आदमी के अंदर जो विद्रोह की भावना होती है, शोषण के विरुद्ध में जो इंसान के मन में विद्रोह की भावना होती है, उस विद्रोह के भावना को नष्ट करने के लिए, विद्रोह की भावना को खत्म करने के लिए इस तरह का जो गलत कर्म सिद्धांत आपके सामने रखा है। लेकिन Babasaheb Ambedkar और अभी वर्तमान स्थिति में हमारे कई लोग ऐसे हैं कि इन्होंने इस कर्म सिद्धांत के विरुद्ध में काम किया और उन्होंने बताया कि हमारा जन्म अछूत परिवार में हुआ, दलित परिवार में हमारा जन्म हुआ। आप कहेंगे कि दलित परिवार में जन्म हुआ क्योंकि आपके पिछले जन्म के काम कर्म खराब थे और आपको दलित परिवार में जो भी शोषण होता है वो आपको सहन करना पड़ेगा। लेकिन ऐसे आज वर्तमान स्थिति में कई लोग जो है दलित समाज में पैदा हुए, लेकिन आज वो बड़े बड़े अधिकारी बन के गए हैं और उन्होंने अपनी सामाजिक स्थिति और आर्थिक स्थिति को उन्होंने संपन्न बनाया है और आज वो अपने जीवन को आलीशान जीवन जीते हैं।
बिना किसी भाग्य के, बिना किसी पूर्व जन्म के कर्म के सिद्धांत को न समझ न आ, सम, मानते हुए नए सिद्धांत के अनुसार जो कि हम वर्तमान कर स्थिति में जो भी कर्म करते हैं, जो भी कर्म करके परिस्थिति निर्माण करते हैं, उस परिस्थिति के आधार पर ही आदमी के जीवन में निर, निर्धारित होता है कि वो सुखी रहेगा या दुखी रहेगा। ये बात हमें समझने की आवश्यकता है। इस तरह से जो बुद्ध ने कर्म सिद्धांत दिया है, अभी हमने बुद्ध मार्ग को समझने की आवश्यकता है। बुद्ध मार्ग, बुद्ध ने कर्म सिद्धांत दिया है, उस कर्म सिद्धांत में अभी जो हमने देखा वो गलत कर्म सिद्धांत है, जो हमें शोषण करने वाला सिद्धांत है, हमें विद्रोह से रोकने वाला सिद्धांत है, अपने खुद के कर्म के बल को रोकने वाला सिद्धांत है। लेकिन ये जो बुद्ध धर्म में कर्म नियम बना बताया है, कर्म सिद्धांत बताया है, वो कहता है, बुद्ध देशना देते हैं कि कुशल कर्म करो, अच्छा कर्म करो, सम्यक कर्म करो, ताकि मानवतावाद उस नैतिक कर्म से लाभान्वित हो सके। तुम्हें ये इस, इस तरह से कर्म करना है, अच्छा कर्म करना है, ताकि उसका जो नैतिक क्रम बने, क्योंकि हर एक कर्म का नैतिक क्रम बनता है। नैतिक क्रम का मतलब है वो दिखाई नहीं देता है, लेकिन तुम जिस तरह से कर्म करते हो तो उसका परिणाम एकदम नहीं निकलता है, उसका फल एकदम प्राप्त नहीं होता है। तो तुम्हारे कर्म के अनुसार, मनुष्य के कर्म के अनुसार उसका नैतिक क्रम बनते जाता है, उसको मॉरल ऑर्डर कहते हैं। तो उसका नैतिक क्रम बनता है। हम इसके बारे में अनभिज्ञ हैं कि नैतिक क्रम क्या होता है, नैतिक क्रम किस तरह से बनता है, इस बारे में हमें उतनी जानकारी नहीं होने के वजह से हम कर्म सिद्धांत को पूरी तरह से नहीं समझ पा रहे हैं कि तुम जैसा कर्म करते हो उसी कर्म के अनुसार तुम्हारे जीवन की रूपरेखा बनती जाती है। तुम्हारे आ, कर्म का जो क्रम है, कर्म की नीति बनती जाती है।
इसलिए हमें कर्म करते समय ये ध्यान देना आवश्यक है कि हम कर्म कर रहे हैं, कर्म कर रहे हैं तो हमारा कर्म करते समय नैतिक क्रम बनते जा रहा है, और जिस तरह से नैतिक क्रम बनते जाएगा उसी अनुसार कर्म का परिणाम भी निकलेगा। तो हमें कर्म करना है तो अच्छे कर्म के साथ में ये भी सोचना है कि हमारा नैतिक क्रम भी अच्छा बने। कोई क्या चाहते कि एक बार मैंने अच्छा कर्म कर दिया तो हो गया, ऐसा नहीं है। एक बार कर्म करने से आपका नैतिक क्रम बनेगा, लेकिन पूरा नैतिक क्रम नहीं बनेगा। पूरी तरह से उसको जो समय लगता है नैतिक क्रम बनने के लिए वो काफ़ी समय लेता है या फिर किसी में कम समय लेता है, लेकिन उसको परिस्थिति निर्माण करने के लिए समय लगता है, क्योंकि बिना परिस्थिति से परिणाम नहीं निकलता। पहले अपने कर्म करने के बाद में कारण निर्माण होगा और कारण निर्माण होकर के कारण उसका नैतिक क्रम बनाएगा और नैतिक क्रम के अनुसार परिस्थिति बनेगी और परिस्थिति के अनुसार परिणाम निकलेंगे। वर्तमान परिस्थिति जैसी बनेगी वैसे आपका परिणाम रहेगा। वर्तमान परिस्थिति अगर तुम्हारे अनुकूल नहीं है, प्रतिकूल है, तो उसके परिणाम भी प्रतिकूल होंगे। लेकिन परिस्थिति, वर्तमान स्थिति की परिस्थिति अगर तुम्हारे तुम्हारे प्रतिकूल है, तुम्हारे विचारों के विरुद्ध में परिस्थिति बन गई है। क्यों तुम्हारे विचारों के विरुद्ध परिस्थिति बन गई है? क्योंकि तुमने कर्म करते समय कारण के बारे में सोचा नहीं और नैतिक क्रम के बारे में सोचा नहीं, इसलिए तुम्हारे कर्म से कारण निर्माण नहीं हुआ और तुम्हारे कारण निर्माण न होने के वजह से नैतिक क्रम निर्माण नहीं हुआ और नैतिक क्रम ठीक से निर्माण नहीं होने के वजह से परिस्थिति अनुकूल निर्माण नहीं हुई और अनुकूल परिस्थिति निर्माण नहीं हुई, इसलिए उसके परिणाम तुम्हारे फेवरेबल नहीं लगे, नहीं मिले। जैसे कि समझो कोई अपना कोई बिल्डिंग बना रहा है, नई बिल्डिंग खड़ी कर रहा है, तो उसने पहले संकल्प किया कि मैं अच्छी बिल्डिंग बनाऊं। फिर बिल्डिंग बनने के लिए उन्होंने जो भी संसाधन लगते हैं, लेबर रखते हैं, जो भी मटेरियल लगता है, जो भी कॉन्ट्रैक्टर लगता है, इंजीनियर लगता है, सब संसाधन उन्होंने इकट्ठा किया और उस संसाधन में उन्होंने मकान निर्माण करने का कार्य किया। तो वो संसाधन द्वारा जो काम किया जा रहा है वो उसके कारण को निर्माण कर रहा है। उसके अच्छा अगर संसाधन जो है, अगर अच्छा कर्म करते हैं, अच्छा काम करते हैं, तो कारण अच्छा बनेगा। अगर कारण अच्छा रहेगा तो तुम्हारी इमारत अच्छी बन जाएंगी, क्योंकि कारण के ऊपर परिणाम निर्भर करता है। तो इस तरह से हमें संसाधन, अपने पास पैसा लगाया, सब कुछ लगाया, संकल्प की किया, लेकिन तुम्हारे संसाधन ठीक नहीं है, मिस्त्री ठीक से काम नहीं कर रहा, आपके पास जो पैसा चाहिए वो पैसा पूरी तरह से आपके पास में नहीं है, तो काम बंद हो जाएगा, मजदूर काम नहीं करेंगे। काम करने वाले मजदूर ठीक नहीं है, ईमानदारी से काम नहीं कर रहे, तो सब कुछ संसाधन होने के बावजूद भी जो संसाधन काम करने वाले वो अगर सही कारणों का निर्माण नहीं करते हैं तो बिल्डिंग आपकी सब कुछ रहने के बावजूद भी आप जिस तरह से बिल्डिंग मजबूत बनाना चाहते हैं वो मजबूत बिल्डिंग नहीं बन सकती। जिस तरह से संसाधन अच्छा कारक कारण निर्माण करेंगे तो उसका जो नैतिक क्रम अच्छा बनेगा, बिल्डिंग अच्छी बनते जाएंगी, अच्छी बनती जाएंगी, तो अंत में वो आप जैसा चाहेंगे वैसी इमारत बनती बनेगी। तो जो बीच में सारे संसाधन आते हैं, कारण आते हैं, उसके बारे में हमें सोचना है। तो इसलिए Tathagat बुद्ध कहते हैं कि इस तरह का कुशल कर्म करो। कैसा कुशल कर्म करो कि हमें मानवतावाद इस देश में स्थापित करना है। कुशल कर्म काय के लिए करना है कि हमें मानवतावाद को स्थापित करना है। मानवतावाद का मतलब क्या होता है? मानवतावाद को स्थापित करने का मतलब है कि मनुष्य को समान अधिकार, मनुष्य को समान दर्जा, मनुष्य को समान मान सम्मान, समता, स्वातंत्र्य, बंधुभाव और न्याय की व्यवस्था हो, उसको कहते हैं कि मानवतावाद।
अगर आप चाहते परिणाम मानवतावाद का हो, मानवतावाद लाभान्वित हो, तो आपको कर्म करते समय वो ध्येय रखना पड़ेगा कि मुझे मानवतावाद के लिए काम करना है। अगर हम मानवतावाद के लिए काम करते जाएंगे सातत्य में, हमेशा जो भी कर्म करना है वो मानवतावाद निर्माण करने के लिए काम करते जाएंगे, तो उससे धीरे धीरे जो है मानवतावादी नैतिक क्रम बनते जाएगा। क्योंकि आप उसके बारे में सोच रहे, कर्म करते समय सोच रहे कि मुझे वो कर्म करना है कि जो मानवतावादी को लाभान्वित करता है। तो इसलिए वो आप कंटिन्यूसली समता, स्वातंत्र, बंधुभाव, न्याय के पक्ष में काम करते रहेंगे, तो उससे जो श्रृंखला बनेगी, अच्छे लोग मिलते जाएंगे, अच्छा वातावरण निर्माण होते जाएगा, तो जो श्रृंखला बनेगी तो वो मानवतावादी नैतिक क्रम बनेगा। और जब मानवतावादी नैतिक क्रम बनेगा तो उसका परिणाम भी मानवतावाद लाभान्वित होगा, मानवतावाद इस समाज में हम निर्माण कर सकते हैं। तो जो मानवतावाद निर्माण हुआ है इस समाज में, तो उस मानवतावाद का लाभ कई लोगों को मिल सकता है। भला हम कर्म कर रहे हैं, हमें मिले ना मिले, लेकिन अगर मानवतावाद स्थापित हुआ तो जो नए पीढ़ी को उसका अवश्य लाभ मिलेगा। तो उसी प्रकार वो नई पीढ़ी, फिर उसके नई पीढ़ी को तो मानवतावाद का लाभ मिला। जैसे Babasaheb Ambedkar ने संविधान लिखा है, Babasaheb Ambedkar ने हमें बुद्ध धम्म दिया है, इसी वजह से जो नई पीढ़ी है उनको सभी प्रकार का मानवतावाद का लाभ हुआ, उनको समता, स्वातंत्र, बंधुभाव और न्याय की व्यवस्था उनको प्राप्त हुई। जो पहले बेचारे लोग थे वो अछूत बन के उन्होंने काम किया, लेकिन उन्होंने जो कर्म किया उस समय, जिन जिन लोगों ने मानवतावाद को स्थापित करने के लिए उस समय हमारे बुजुर्गों ने, हमारे पुराने पीढ़ी ने मानवतावाद को स्थापित करने के लिए काम किया, जैसे Babasaheb Ambedkar ने, राष्ट्रपिता ज्योतिबा फुले ने मानवतावाद के लिए काम किया, उसी लिए जो मानवतावाद हमको मिला, हमारा भी फर्ज है कि उस मानवतावाद को कंटिन्यू करें, उसका नैतिक क्रम बने, ताकि दूसरे पीढ़ी को मानवतावाद का लाभ होगा। इस तरह से हमें कुशल कर्म, मानवतावादी कर्म करना चाहिए। अगर हम चाहते कि विषमतावाद नष्ट हो, क्रमिक असमानता का प्रभाव नष्ट हो, तो हमें अपना विचार प्रवाह, जो मानवतावादी विचार प्रवाह है, उसको हम आगे बढ़ाएंगे तो निश्चित रूप से हम सफल बनेंगे। इतना कह के मैं अपनी धम्मदेशना को विराम देता हूँ। नमो बुद्धाय, जय भीम, जय भारत, जय संविधान।